वैसे मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि आप लोगों को इस सीरीज के बारे में कैसे बताऊं। चलो सपोज करो आपने एक बहुत ज़बरदस्त रसमलाई खाई और उसके तुरंत बाद आपने गोलगप्पे खाने की सोची और आप एक ऐसे इंसान के पास गए जो गोलगप्पे खिलाता है, जो अभी गुटखा खा रहा है, और उसने अपने हाथ उस पानी से जिसमें वो जूठी प्लेटें साफ करता है, सपोज करो आप लोग उसके गोलगप्पे खा पाओगे। यार ये बात सुन के ही आप लोगों के पेट में कुछ गड़बड़ होने लग जाएगी। इवन सोचो जिसने खाए होंगे उसका क्या हाल होगा। कुछ ऐसा ही मेरा हाल हो गया था जब मैंने इस सीरीज को देखा था। वो ऐसा इसलिए क्योंकि इससे पहले मैंने ब्रेकिंग बैड की सीजन वन देखा था, फिर इसके बाद मैंने ये सीरीज देखी थी। यार सच में यार इतनी जबरदस्त सीरीज देखने के बाद आप एकदम से स्विच करो तो कितनी ज्यादा तकलीफ होती है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ तहस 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 शायद यही है, मुझसे सही से प्रोनाउंसिएशन नहीं हो पा रही है, देख लेना नाम आ रहा होगा। इसे ZEE 5 पर रिलीज किया गया है। टोटल इसके अंदर छह एपिसोड है और कुल मिला के ये तीन घंटों की एक वेब सीरीज है। मैं सच कहूँ यार, इसको वेब सीरीज बनाने के बजाय इसको फिल्म ही बना देते, वो काफी ज्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि यार तीन घंटे वैसे उसके अंदर बीच बीच का एपिसोड जो है उसके बीच में नंबरिंग आना, आउटरो इंट्रो ये सब चीजें होती हैं, वो लास्ट की सब चीजें हटा देते तो ऑब्वियसली इसको दो घंटों में भी खत्म किया जा सकता था। देखो हमारे भारत के ओटीटी प्लेटफॉर्म पे जो भारतीय कंटेंट आता है वो यार उससे मैं बहुत ज्यादा बच के रहने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि यार वो बहुत ज्यादा सरदर्द होता है। उसके अंदर ना तो कहानी देखने को मिलती है और इवन उसके अंदर प्रोपोगंडा अलग से देखने को मिल जाता है। यार ऐसा नहीं है कि मुझे भारतीय कंटेंट पसंद नहीं है, मैं उसकी बुराई करता हूँ, यार मुझे बहुत ज्यादा पसंद है अगर उसमें कोई ढंग का काम कर रहा हो। हमारे देश में बहुत ज्यादा टैलेंट है, इवन उसको बाहर आने या मतलब उसको मौका मिलने का बिल्कुल भी मतलब अवसर मिलता ही नहीं कि उसको कोई मौका दे, उसको बाहर लेकर आए, उसको बताए कि भी हाँ उसके पास कितना टैलेंट है। वही पुरानी अपनी घिसी पिटी सोच को लेकर बैठे हुए लोग और वही अपनी घटिया से घटिया चीजें हमें पेश करते रहते हैं। खैर छोड़ो उसको, अब इसकी कहानी के ऊपर आते हैं। देखो एक Rohan कालरा नाम का एक इंसान है, उसकी उसका एक भाई है क्रिश कालरा। इस क्रिश कालरा की शादी होने वाली है और इन दोनों का एक दोस्त है, जिगरी दोस्त है, जो दोस्ती के लिए जान दे भी सकता है और जान ले भी सकता है, जिसका नाम है Sunny. ये सब यूके में रह रहे होते हैं और यूके में ही एक गैंगस्टर होता है Kuljinder, Kuljinder उसका नाम होता है और वो बहुत बड़ा गैंगस्टर है। उसका भाई होता है Pali, अरे एक और भाई होता है Jassi, ये तीन भाई होते हैं। अब कुलविंदर और Pali के बीच में छत्तीस का आंकड़ा समझ लो ऐसे, क्योंकि कुलविंदर ने, मैं बताऊं या ना बताऊं, चलो मैं बता ही देता हूं यार। पता ही क्या हुआ, कुलविंदर ने Pali की गर्लफ्रेंड से शादी कर ली। यार इससे बड़ा लोचा और क्या हो सकता है, यानी रंडापा मचा हुआ है दोनों के अंदर इस बात को लेकर। तो Kuljinder Rohan के फादर को जानता है, तो क्रिश की जो शादी होने वाली है उसकी एक पार्टी दी हुई होती है, तो उस पार्टी में जाता है। वहां पर Rohan इसको देख लेता है, Kuljinder को देख लेता है और उसको अपने अतीत की बातें याद आती हैं। कुछ ऐसा अतीत जो वो मतलब किसी को बताया नहीं उसने और अब तक उसने अपने अंदर दबा के रखा था। और जैसे इसने Kuljinder को देखा, इसके हाव भाव सब कुछ मतलब अंजर पंजर सब ढीला हो गया, इसको होश ही नहीं रहा। यार जब ये राज अपना Sunny को बताता है कि क्यों ऐसा हुआ, उसका ऐसा क्यों हाल हो गया, और जब वो Sunny सुनता है अपना आपा खो देता है और ये Kuljinder को जाके पेल देता है। यार ऐसा पेलता है कि इसको मतलब लकवा ही मार जाता है, ना ये बोल पाता है ना ये आ, सुन पाता है, सिर्फ देख पाता है और बस दिमाग में जो चीजें चल रही हैं मतलब इसको किस लिए जिंदा छोड़ा यार, दे, देखेगा देख मतलब देखने के लिए वो देखना क्या चाहता था। भले देखो Kuljinder ने Pali की जीएफ से शादी कर ली हो, बट Pali का भाई भाई है, भाई अपनी जगह है, भाई से बदला लेना जरूरी है, और वो बदला लेने के लिए क्रिश को मार देता है, यानी Rohan के भाई को मार देता है। अब इससे ज्यादा चीजें और ज्यादा इंटेंसिफाई हो जाती हैं, कुछ मतलब इसके अंदर स्टोरी में अलग ही प्लॉट आ जाते हैं, कुछ अलग ही चीजें चलने लग जाती हैं जो एक्सेप्ट नहीं किया था मैंने। अब देखो इसके बाद क्या होता है, कैसे अपना कोई बदला लेता है या कौन जेल में जाता है, कौन मरता है, कौन जिंदा रहता है, इन सब चीजों के लिए तो आप लोगों को ये सीरीज देखनी पड़ेगी। मेरा काम तो बस इतना ही आप लोगों को बताना कि ये सीरीज में कितनी है, कैसी स्टोरी होने वाली है। तो अब इस सीरीज की कुछ अच्छी बातों की बात कर लेते हैं। देखो मुझे इसमें अच्छा लगे जो इसमें फाइटिंग सीन जो थे, और जो फाइटिंग सीन के साथ जब जैसे वो मतलब पंच मार रहा था और जैसे कैमरा वर्क हो रहा था वहां पे, वो मुझे काफी ज्यादा पसंद आया। दूसरे इस चीज के अंदर मुझे पसंद आई कि इसमें जो परफॉर्मेंस दी गई है, हर एक इंसान ने अपनी परफॉर्मेंस काफी अच्छी निभाई, जो देखकर अच्छा लगा। अब जो इसकी घटिया बात, घटिया तो नहीं कहूंगा यार, मत कह सकता हूं कि जो कमजोर है, जो वीक पॉइंट है, वो बातें कर लेते हैं। वीक पॉइंट इस चीज का, इस सीरीज में इस चीज का है कि यार देखो ये इसकी जो स्टोरी है वो काफी ज्यादा बोरिंग लगती है, काफी ज्यादा प्रिडिक्टेबल लगती है। हमने बहुत बार ऐसी चीजें देखी हुई हैं, तो इसमें कुछ नयापन नहीं है, तो ये अपनी स्टोरी जो है हमें आखिर तक बांध कर नहीं रख पाती। फिर भी मैंने कहा ना, जिनको यार देखो रसमलाई खाने के बाद गोलगप्पे खाने का शौक चढ़ता है, वो भी ऐसे इंसान के हाथ में जो गुटखा खा रहा है और उसने अपने हाथ ऐसे पानी से धोए हों जहां पर जूठे बर्तन रखे हों, तो भाई मैं उनका क्या इलाज कर सकता हूँ। कुछ ऐसा ही देखो यार, अपना अपना ओपिनियन होता है किसी इंसान का। मेरा ओपिनियन ऐसा था, मैंने आप लोगों के सामने रख दिया। मे बी आप लोग जब इसको देखें तो आप लोगों को अलग लगे, आप लोगों को अच्छी लगे। मैं ये कह सकता हूँ कि यार वन टाइम वॉच है मेरी तरफ से, इसको मैं देना चाहूंगा 4.5 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर किसी ने देख रखी है तो प्लीज कमेंट करके मुझे बता देना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी तो रिव्यू तो देख लिया होगा और आप इससे खुद डिसाइड कर सकते हैं आपको देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। आपके साथ, आपके पास बहुत ज़्यादा वेला टाइम है, मतलब टाइम को मारना ही मारना है। सचमुच में टाइम को आपने सोच लिया कि इतना है जिंदगी में सब कुछ कर चुके हैं, अब इस टाइम को मतलब इसका कत्ल कर रहे हैं, तो देख सकते हो यार, मैं कुछ कह नहीं सकता इसके बारे में। तो खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।